ओके हेलो एवरीवन आपका इलेवेंथ ज्योग्राफी का सेकंड चैप्टर हमने स्टार्ट किया था। उसके हमने तीन लेसन कर लिए हैं। तीन लेसन्स के बाद अब हम ये इसका last लेसन कर रहे हैं, जिसमें छोटा सा पार्ट आपका रह गया है इंडियन डेजर्ट और जो भी आपके आइलैंड ग्रुप्स हैं वो हम इस लेसन में डील करेंगे। चलिए तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंडियन डेजर्ट की। इंडियन डेजर्ट की अगर हम बात करें तो इसको थार डेजर्ट भी बोलते हैं और इंडियन डेजर्ट जो है ये आपके अरावली हिल्स के वेस्टर्न मार्जिन की तरफ लाई करता है। इसके अगर हम रेनफॉल की बात करें तो बहुत ही कम रेनफॉल यहाँ पर रिसीव होती है, 150 mm से भी कम। इसी वजह से यहाँ वेजिटेशन भी बहुत कम मिलता है और क्लाइमेट भी एकदम ड्राई होता है। यहाँ जो सबसे बड़ी रिवर फ्लो करती है वो है लूनी और उसके कुछ एक्स जो स्ट्रीम्स होते हैं वो रेनी रीजन में सॉरी रेनी सीजन में अपीयर हो जाते हैं। अगर आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ नोट करने की ज़रूरत है, लूनी जो रिवर है वेस्टर्न राजस्थान की रिवर है और ये पुष्कर वैली जो अरावली रेंजेस की पुष्कर वैली है अजमेर के पास, वहाँ से शुरू होकर आपके रन ऑफ कच्छ जो है गुजरात का वहाँ पर एंड हो जाती है। क्रीसेंट शेप्ड ड्यून्स जो हैं इस एरिया की बहुत एक सिग्निफिकेंट फीचर है। क्रीसेंट ड्यून्स जो होते हैं, जो ढोरे बन जाते हैं रेत के, वो यहाँ की एक इम्पॉर्टेंट फीचर है। थार डेजर्ट यहाँ इमेज में आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा। अब हम बात कर लेते हैं कोस्टल प्लेन्स की। कोस्टल प्लेन्स जो हैं इंडिया के, ये अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल के पैरेलल फ्लो करते हैं। इसका थोड़ा सा पार्ट हमने प्लेट्यू वाले रीजन में देखा था, इसको अलग से हम यहाँ पर डील करेंगे। तो लोकेशन और एक्टिव जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस के बेस पर हमने कोस्टल प्लेन्स को दो पार्ट में डिवाइड किया है, वेस्टर्न और ईस्टर्न कोस्टल प्लेन्स। यहाँ आपको इमेज में दिखाई दे रहा होगा, ये जो पिंक कलर का पार्ट है आपका, ये पिंक कलर का पार्ट जो है ये आपके कोस्टल प्लेन्स हैं। ग्रीन कलर का जो पार्ट है ये आपके हिमालयन प्लेन्स हैं। ऊपर का जो पार्ट है ये आपके हिमालयन माउंटेन्स हैं। और येलो कलर का जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है ये आपका पेनिनसुलर प्लेट्यू था। और छोटे-छोटे जो रेड कलर के मार्क्स हैं वो आपके आइलैंड ग्रुप हैं। तो हम अगर इसकी बात करें सबसे पहले वेस्टर्न घाट्स की, तो ये रन ऑफ कच्छ से कन्याकुमारी तक चलता है और इसके तीन बेसिक डिवीजन होते हैं। कच्छ एंड काठियावाड़ कोस्ट जो गुजरात में होता है, कोंकण कोस्ट जो महाराष्ट्र में है और गांव कोस्ट जो कि कर्नाटक में है। तो मालाबार कोस्ट जो है केरला में, वो भी इसमें आता है। इसमें बैक वाटर्स जो है वो एक इम्पॉर्टेंट फीचर है। यहाँ इमेज में आपको सारे दिखाई दे रहे होंगे, कोंकण, कनारा, मालाबार, कोरोमंडल और नॉर्थ सर्कल। तो ये रिवर्स, स्टेट बाउंड्री और सारी चीज़ें आपको यहाँ पे इमेज में अच्छे से दिखाई दे रही होगी। वेस्टर्न कोस्टल प्लेन्स जो है सबमर्ज्ड कोस्टल प्लेन है।
जो आपका बहुत अच्छा एग्जाम्पल द्वारिका जो सिटी है वो कभी इसी लैंड का, इसी मेन लैंड का पार्ट हुआ करता था, जो कि पानी के अंदर पूरी तरीके से सबमर्ज हो गया था। तो सबमर्जेंस की वजह से ही यहाँ नैरो बेल्ट है जो कि आपके पोर्ट और हार्बर्स के लिए बहुत ही अच्छी एक कंडीशन अवेलेबल करवाती है। इसमें आपके सारे पोर्ट्स आ जाएंगे, कांडला, माजागांव, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट, नावा शेवा, मार्मागांव, मैंगलोर, कोचिन, जो आपके नेचुरल पोर्ट्स है और वेस्ट कोस्ट पर लाई करते हैं। मैंने कहा था बैक वाटर्स जो है यहाँ की एक स्पेशल फीचर है, तो ये रिवर का वो पार्ट होता है जो वहाँ से फ्लो करता है जहाँ से पानी नहीं आता है, बिल्कुल ऑपोजिट डायरेक्शन में। और इन्हीं बैक वाटर्स में जो आपने कभी साउथ की मूवीज़ देखी हो तो उसी में आपके जो वो नाव की जो एक बोट की जो रेसिंग होती है वो इसी में पिक्चराइज की जाती है। तो केरला के जो बैक वाटर्स हैं, जो बैक वाटर्स हैं, ये ब्रैकिश लेगून्स और जो आपके लेक्स हैं अरेबियन सी कोस्ट की, उनके पैरेलल लाई करती हैं। इनको मालाबार कोस्ट भी बोल सकते हैं अरेबियन सी कोस्ट के, और उसी को ये आपके केरला का जो सिटी है बेसिकली वहीं पर होता है। इनको आर्टिफिशियल कैनाल से कनेक्ट करते हैं। तो बैक वाटर्स जो यहाँ से बनता है ये इकोनॉमिकल मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट भी होता है और लार्ज ट्रेड जो होता है या इनलैंड नेविगेशन की बात करें तो उसी के थ्रू होता है। और इनफैक्ट ये टूरिज़्म के लिए भी बहुत ही एक ब्यूटीफुल सीनरी अगर हम बात करें तो टूरिज़्म के लिए भी एक इम्पॉर्टेंट सिग्निफिकेंट टूरिस्ट स्पॉट होता है जो कि आपको यहाँ देखने को मिलता है। ये रेड कलर से जितने भी मार्क्स हैं ये सारे बैक वाटर्स ही हैं। इसके बाद मैंने बोला था बोट रेस, तो उसका जो नाम है वो वल्लम कलई है, जो कि आपके पुन्नामड़ा कयाल जो है केरला में वहाँ होता है। और यहाँ पर बहुत एक इम्पॉर्टेंटली लोग दूर दूर से इस चीज़ को देखने के लिए आते हैं। ये बैक वाटर्स में ही कंडक्ट की जाती है। वेस्टर्न कोस्ट जो है आपका ये मिडल में नैरो होता है और नॉर्थ और साउथ में थोड़ा सा ब्रॉड हो जाता है। इसमें जो रिवर्स होती हैं वो डेल्टा फॉर्म नहीं करती, एस्चुरीज बनाती हैं। एस्चुरीज भी कौन बनाती हैं? नर्मदा और तापी बनाती हैं। क्यों? क्योंकि वो रिफ्ट वैली से फ्लो करती हैं। अब हम आपके कौन से प्लेन्स देख लेते हैं। अब हम आपके जो है इसके बाद अगर हम बात करें तो बे ऑफ बंगाल के अलोंग ये फ्लो करती है और ये वेस्टर्न पार्ट जो है ये ब्रॉड होता है वेस्टर्न सेंटर पार्ट से। इमर्जेंट कोस्टल प्लेन होता है और इसमें जो हार्बर्स होते हैं थोड़े से कम होते हैं। अगर हम ईस्टर्न कोस्ट की बात करें तो इसमें जो डेल्टाज फॉर्म होते हैं महानदी, कावेरी, कृष्णा के थ्रू, और इसका जो एक्सटेंशन है कॉन्टिनेंटल वो 500 किलोमीटर्स तक रहता है। वेस्टर्न कोस्टल प्लेन से अगर ईस्टर्न कोस्टल प्लेन को कंपेयर करें तो ये इमर्जेंट कोस्ट होता है, वो सबमर्ज होता है, ये इमर्ज होता है। ध्यान रखना है डायरेक्शन के अकॉर्डिंग कौन एस्चुरी बनाता है, कौन डेल्टा बनाता है, किसमें रिवर कम होती है, किसमें ज़्यादा होती है, किसमें रिवर्स का फ्लो ज़्यादा होता है, कौन रिफ्ट के थ्रू निकलती है। ये आपको दोनों एग्जाम्पल्स के थ्रू जो डिफरेंसेस है उसमें ध्यान रखना है। आप टेबल चार्ट भी बनाएंगे जब आपके स्कूल रेगुलर होंगे, मैं आपको होमवर्क दूंगी।
तो अगर हम इसमें बात करें तो इसमें वेल डेवलप्ड डेल्टाज फॉर्म होते हैं और वो आपके बे ऑफ बंगाल के ईस्टवर्ड में जो रिवर्स फ्लो करती है उसके थ्रू होते हैं, जैसे कि महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी। और इमरजेंट नेचर की वजह से यहाँ पर जो पोर्ट और हार्बर हैं ये थोड़े से कम देखने को आपको मिलते हैं। अब हम बात कर लेते हैं ये आपको जो।